आपका दोस्ट थोड़े ही है लेकिन दुखड़ा भी कहा रूआ इन लोगों ने बड़ी चिंता विक्त की पार्लेमेंट की बिल्डिंग में कल जो हुआ मैं कहता हूँ ना समझ लोग है ये तो विशुद भारतियता का हैसास कराता है कि छत टपकड़े ही है बाल्टी लगी हुई है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है जरुवत थी चश्मा पहनने की चश्मा वहां रख देने की नहीं आजादी के बाद अपने देश में मल्टी कास्ट मल्टी कम्यूनिटी हाउसिंग सोसाइटी बननी शुरू हुई थी सर्थ आज वो सारी चीजे खत्म हो गई जातियों के नाम पर हाउसिंग सोसाइटी है समुदायों के नाम पर हाउसिंग सोसाइटी है और कुछ समुदाय के लोग किसी भी सोसाइटी में नहीं रख सकते ये हमारी राजनी और नीप नेताय कर दिया है संपती का असंतुलन भी शेहरों में बहुत दिखता है सर्थ और ये सैटलाइट मेट्रोपॉलिस नहीं कि एक स्लम रिहाबिलिटेशन किया दिल्ली से 40 किलोमीटर दूर जाके रख दिया कैसे काम करेंगे कैसे रोजगार चलेगा मुझे तो अक्सर यादाता है विद्यार्थी जीवन में हरप्पा मोहन जोदरों की ड्रेने सिस्टम की तारीर सुनता था सर अगर टाइम मशीन हो तो वापस चला जाए वो ज़्यादा बेहतर था पार्णी सिरी मनोज कुमार जाजी शुक्रिया पांच मिनट शुक्रिया उपसभापती महद है जब आप पांच मिनट या तीन मिनट कहते हैं तो लगता है जैसे फांसी देने से पहले अंती मिच्छा पूछी जा रही है ये समय आप ही लोग करते हैं जानता हूँ सर आपका दोस्ट थोड़े ही है लेकिन दुखड़ा भी कहा हो आप बोले बोले मैं बड़ी खुशी हुई माननियम मंत्री जी यहां है अभी नव नियुक्त मंत्री जी है बड़ा अनुभव है हर्याना का और अच्छा भी भाग भ अपनी जगह सर मैं स्मार्ट सिटी से अपनी बात शुरू करूंगा अब ये स्मार्ट सिटी सरकार भी बहुत बोल नहीं रही है सर इनकी एक चीज मुझे अच्छी लगती है अच्छा सा नाम रखो उस नाम के पीछे काम नहों तो दीरे दीरे बोलना कम कर दो उसके बारे म अब अभी हाल में राश्टपती भवन में गंतंत्र मंडप बना साहब गंतंत्र का मंडपी करण नहीं होना चाहिए ये उचित नहीं लगता है महराल उपसभापती महोद है बीजय साही रेड़ी जी प्रियंका जी इन लोगों ने बड़ी चिंता वेक्त की पार्लेमेंट की बिल्डिंग में कल जो हुआ या पिछले वर्ष जो हुआ मैं कहता हूँ ना समझ लोग है सर ये तो विशुद भारतियता का हैसास कराता है कि जब बाल्टी से पानी सर ना समझ सब चेक कर लिएगा ना समझ सब अच्छा न मैं वापस लेता हूँ ना एकदम भुपेंदर भाई इसलिए आपको यहार रहना चाहिए मैं ये कहना चाह रहा था कि मेरे साथियों ने साथ इसकी मर्म को नहीं समझा कि छट टपकड़े ही है बाल्टी लगी हुई है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है मैं इसलिए उसके लिए सिकायत ही नहीं करूँगा सर मेरी दूसरी चिंता है कि स्वच्छ भारत अभियान स्वच्छ भारत अभियान में गांदी जी के चश्मे को हम टांग देते हैं वैसे स्वच्छता की और गांदी जी का चश्मा जरुवत थी चश्मा पहनने की चश्मा वहां रख देने की नहीं गांदी का चश्मा नहीं पहन सकते क्योंकि दो परस पर विरोधा भासी चीजें गांदी और दूसरा मैं नाम नहीं लोगा एक साथ नहीं चल सकती क्योंकि मुझको नाम लेना भी बुरा लग रहा है सर्थ तीसरी में मंत्री जी को कहूंगा स्ट्रीट वेंडर्स शेहरों की रीड होते हैं उनके साथ में आई कीजिए नाइस्ताफी हो रही है उनके साथ आपकी नीतियां कुछ बनती है पुलिस प्रसाशन किसी और से किसी और तरीके से आप्ष करता है और उस मद में जिसको हम कहते हैं पी-म स्वानी दी आपका एलोकेशन भी 30 प्रतिशत कम हो गया है तो मैं आपसे आगरह करूँगा उसको देखिए IEC स्वाच्चता में IEC में लोकेशन कम हो गया है अमरुत में आधा काम भी नहीं हुआ है प्रपगेंड़ा अपनी जगह और मैं एक चीज़ कहूंगा माननिय मंत्री जी को आपके माद्यम से सब्सक्राइब करन की जरूरतों को गाउं को समझे बगएर नहीं किया जा सकता जब तक ग्रामीन पलायन ग्रामीन अर्थवेवस्था उस पर आपकी नजर नहीं होगी आपकी पकड़ नहीं होगी तब तक शेहरों में लोग आएंगे आप एकुमडेट करने में फेल करेंगे आपके बदले कल को हम हो तब भी वो दिक्कते होंगी मैं एक चीज़ और भी उसमें कहूंगा संपती का असंतुलन भी शेहरों में बहुत दिक्ता है सर सर एक चीज़ और कहूंगा हमारे शेहर जब बनते हैं ये कोई बिल्डिंग बनती है तो आपको श्रमिक लगातार चाहिए मजदूर लगातार चाहिए और वो मजदूर जब आपको बिल्डिंग बना के देता है उसके बाद वो मजदूर आपको secondo बारी लगने लगता है वो जहां रहते हैं उसको आप स्लम कहते है और उस स्लम को अपने नजरों से दूर करना चाहते है स्लम हमारी नीतियों पैदा करती है स्लम में रहने वाले हमारी आपकी तरह के लोग है उनके बारे में दिस्टिकोन साफ होना चाहिए और ये सैटलाइट मेट्रो पॉलिस नहीं कि एक स्लम रिहाइबिल्टेशन किया दिल्ली से 40 किलोमीटर दूर जाके रख दिया कैसे काम करेंगे कैसे रोजगार चलेगा तो ये चीजें सीवर ड्रेनेश के बारे में कही साथी बोल चुके हैं मुझे तो अक्सर यादा आता है बिद्यार थी जीवन में हरपा मोहंज़दरों की ड्रेनेश सिस्टम की तारीश सुनता था सर अगर टाइम मशीन हो तो वापस चला जाए वो ज्यादा बेहतर था मैं और एक आखरी चीज़ करूँगा सर आजादी के बाद अपने देश में मल्टी कास्ट मल्टी कम्यूनिटी हाउसिंग सुसाइटी बननी शुरू हुई थी सर आज वो सारी चीज़ आखरी ती सेकेंड सर आज वो सारी चीज़े खत्म हो गई जातियों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है समुदायों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है और कुछ समुदाय के लोग किसी भी सुसाइटी में नहीं रह सकते ये हमारी राजनीत और नीप ने ताय कर दिया शुक्रिया सर जाइन शुरी मती जया अमीता बच्चन